बंगलोर में एक ऐसी घटना हो गए जिसे सुनकर के दोस्तो आपका दिमाग खराम हो जाएगा दोस्तो आपको बता दे कि नेपाल की एक लड़की बंगलोर में रहती थी अपने पती के साथ में और उस लड़की का बंगलोर में ऐसी घटना हो गए कि फ्रीज में दोस्तों उसके उनसर टुकड़े कर दिये गए वो लड़की महालचमी नाम की है आखिरकार उस लड़की का कौन है दोस्तों यहाँ पे जिसने उसकी सरीर के पहुंसर तुकड़े कर दिये और फ्रीज में इकथा कर दिया आखिरकार इतनी बड़ी घतना को अंजाम कैसे दे दिया गया चलिए दोस्तों इस कहानी की सुरुआ आखिरकार कौन इस इतनी बहरायमी से दोस्तों इस बरकार का घिनावना क्रत कर सकता है चलिए आए पूरी दोस्तों बात कर लेते हैं तो आखिरकार दोस्तों यह एक दोस्तों जो लड़की है जिसका नाम महालचमी है जो कि नेपाल की रहने वाली थी और दोस्तों इसके ब 29 सितम्बर को उनकी லगकी के साथ में ऐसा क्याक्या हुआ जो आज इस प्रकार से कोई बयंबेटी या कोई वी मा है जो दोस्तो इस परकार से मतलब अपने घर से लापता हो जाती है या उसका कोई गलत अवैद संबा नहीं दोस्तों उसका भी इसी प्रकार का हस्र हो सकता है तो आप लोग अपने भाई बहन और पिता इन सब के बेटे के अलावा और किसी पर उम्मीद मत करिएगा आग की डेक में जमाना बहुत दुरा है और किसी पर विश्वास भी आपको नहीं करना है अगर आप किसी पर भी पर कर के आई थी श्रद्दा वालकर नाम की एक लड़की थी और उस लड़की की भी दोस्तों इसे प्रकार से 35 तुक्रे कर दिये गए थे उस घटना को और इस महाल अच्मी के जो घटना हुई है शेम टुशेम 2.0 मतलब इसी शेम टुशेम वह घटना हो गई है उसके 35 श्रद्दा का दोस्तों 35 तुक्ले किये थे जो कि आज भी कोट में दोस्तों वहाँ पे अभी भी उस श्रद्दा को न्याय नहीं मिला कोट अभी उसको सजा नहीं दे पाई आप लोग शमल सकते इतना बड़ा कांड करने के बाद भी अपने भारत का इतना कानून लचिला ह कि उस मिर्जिम को अभी तक कोट में दोस्तों केस चल रहा है बट कोहीं की दूर दूर तक उस केस में सजा होने की उम्मीद अभी नहीं मिल पाई आए इतना धीरे कानून यहाँ पे नियाय कर पाता है तो चलिए दोस्तों अब बात कर लेते हैं यह करनाटक यह जो घटना ह अप यह करनाटक के बंगलूर की और उस में क्या होता है कि एक टीन मधिल को होता है और उस मकान की आजफास में लोग रहते थे यह भी दोस्तों वहाँ पर महल लच्मी भी रहा करती थी और उसका माकान मालिक था वह उस घर में नहीं रहता था मकान मालिक किराय कमरे पर दे करके वो मतलब अपना दूसरे जगह पर रहता था जो घर का मकान मालिक था तो आप लोग समझ जाओंगे और किरायदार दोस्तों जो महुला के आसपास के लोग है वहाँ पर रहते थे और जब महाल अच्मी दो तारिक को गयब हुई थी तो उसके बाद दोस्तों वहाँ पर कोई पर घर के आसपास का लोग नहीं रहते थे वो अकेले ही रहती थी वो अकेले क्यों रहती थी अपने पती से उसके बारे में भी बात करेंगे कि आखिरकाब अपने पती से क्यों अकेले रहती थी वो तीन मंजिले मकान में रहती थी उनके साथ में एक किरायदा और रहता था बड़ दोस्तों वहाँ पे बात कर लेते हैं उसके बाद जब किरायदा तीन मंजिले मकान में वो रहा करती थी मा भी थी उसकी साथ में और बहन भी ती बढ़ दोस्तों जब आसपास में उस तीन मंझिले से आसपास के जो पलोश की महुले को लोग होती हैं वो तीन मंझिला माकान में दोस्तों सुरुआख में तो लोग अंदाजा नहीं लगा पाते हैं मगर बाद में जब वहाँ पे उस मकान से इतनी ज़्यादा बदबू आने लगी इतनी ज़्यादा गंध आने लगी तो वहाँ पे लोगों को सक हुआ कि आखिरकार इस घर में ऐसी कौन सा कीड़ा मर गया है या ऐसी कौन सी दवाई रखी है जिसकी वज़े से इस घर से अंधारा है तो दोस्तों जब किरायदा मतलब वहाँ पे आसपास के परोशियों को थोड़ा थोड़ा दाउट होने लगा तो उन्होंने मकान मालिक के फार्स पोन लगा दिया और मकान मालिक जब आता है तो मकान मालिक उसके मार जो तीन मंजिला माकान तो वहाँ पे ताला वाला तोड़ करके अंदर जाता है जब मकान मालिक तो उसके होस उड़ जाते हैं वो जो देखता है तो दोस्तों उसके पैरे तले की जमीन किसक जाती है घर के अंदर आंगन के आजपास में बहुत सारे कीडे मकोडे रेंगते होती है तो वो मकान मालिक चुप चाप वापस आजाता है और वहाँ से नंबर निकाल करके वो जो लड़की थी महा लच्मी उसकी मा के पास और उसकी बहन मा के पास फोन लगाता है तो मा बहन दोनों फोन उठाती है और मकान मालिक जो होता है वो बताता है कि आईएगा आपकी बेटी इस घर में आपकी बेटी कहा चली यहाँ था कि ऐसा ऐसा मतलब यहाँ पर हम नजारा देख रहा है या फिर यह घर में कुछ अदबुत नजारा हो रहा है जिसको दोस्तों किशी को भी उम्मीद नहीं है तो उस घर के अंदर जब वो मकान मालिक के घर में उसकी माल महालचमी की मा और बहन जाती है जैसे जाती उनको शुरुआत में इस बात का अंदाजा नहीं होता कि घर के अंदर क्या होगा बट उनको दीरे दीरे बदबु आने लगती है वो लोग किसी प्रकाश से आकेकार मा बहन थी तो उनका कलेजा दोगा है वो बहुत ही जादा मलब वो हो रागा अंदर से धगड़ा को रहा और इधर गसीट रहते बड़ दोस्तों जैसे वो अंदर फिरीज की तरफ बढ़ती है तो जैसे दोस्तों उन्होंने फिरीज की तरफ इतना ज़्यादा बदबु मार रहा था कि उनको अंदर गुशा नहीं जा रहा था मगर फिर भी उनको अपनी बेटी और बेटी और बे जाने लगी और बहुत ज्यादा दोस्तों वहाँ पे वो दोनों मा बेटी इतना ज्यादा परेशान हो गई जब उस प्रीज को खोलती है तो उनके फाक्सते उर जाते हैं और दोस्तों आज पास के लोग भी घर के बाहर खड़े होते हैं वो लोग भी दोस्तों सुनते क्या कि बाहर आया जैसे ही दोस्तों वहाँ पे घर के बाहर आया और वहाँ पर उन्हों ने देखा कि घर के इधर कोने ओने में भी तुकड़े परे हुए हैं तो दोस्तों उन लोगों के हो सुर जाते हैं और घर पे बाहर आने के बाद रोने लगती हैं कुप जोर जो से मा और बे कि आखिरकार ये आखिरकार मेरी बेटी जो लच्मी उसके साथ क्या हो गया तो इस बात को ले करके दोस्तों ये जो कांड हो रहा था ये कांड बहुत ज्यादा मतलब आप लोग शमश सकते संसनी खेज मामला हो गया ये बिल्कुल सरद्धा वालकर के जैसे जैसे उसके 35 तु प्रयोग है तो वहाँ पे जिद्ध मकान मालिक और उनकी जो मा बहन थी लम्हा लच्मी के उन्हेंने पुलिस वालों को फोन कर दिया और पुलिस जैसे घर में इंट्री मारती पुलिस भी गुसना नहीं चाहती थी और पुलिस से दोस्तों उसके अंदर जाया भी नहीं जा रखा हुआ था बीच में दोस्तों हाथ पाव भी और भी बहुत शारे तुकर रखे तो जो कि पूरे फ्रीज में पुरा लबालब भरी हुई की बलड शे भी और दोस्तों उसमें आकर के पोश्ट माडम वाले उसके एक एक बोटी को उठाते हैं और वो पोश्ट माडम के ऐसके माडम के लिए दोस्तों पूरी बाडी के पाइस होते हैं उसको ले करके चले जाते हैं अब दोस्तों पुलीश ने क्या कि यह तया कि जो माहल अच्मी का नमबर था मोबाल नमबर दिख उनसने पकड़ मोबाइल वे उनके हाथ लग गया और मोबाइल को शर्वी लांस में दे दिया और उसमें ट्रैक किया गया कि आखिरकार ये किस-किस से बात हो रही है तो दोस्तो अब आगे बाद बढ़ती है जब पुलिस वालों ने काफी ज़्यादा यहाँ पे हंगामा शुरू कर दिया तो यह मामला जैसे पुलिस यहाँ पर कोश्न मा रडन के लिए बेशशी तो उसके बाद यह मामला महल अचमी 29 साल की होती थी और यह नेपाल में रहने वाली थी और दोस्तो इसके पतिक नाम क्या था इसके पतिकल नाम था हेमन्त दास हेमन्त दास जोकी बंगलोर में एक बढ़ दोस्तों जब इन लोगों से मतलब उसके पती के पास भी कुछ दिन अपने पती के पास तो वो मुबाइल की दुकान में दोस्तों वो काम करता था उसका जो पती हेमन्थ था आप दोस्तों जो लड़की थी महालचमी उसका क्या था दोस्तों वो एक मतलब वहाँ पे ब्यूटी पालर की शौप थी जो कि उसी इलाके में जहांपे उसका पती रहता था मल्लीवेशरम में दोस्तों बीटी पालर की शौप में वो जॉब करती थी वहीं दुकान पर तो उस조री के बगल में एक नाई की दुकान थी और नाई के दुकान में एक लटका काम करता था जिसका नाम था असरफ उस लड़के से और उसकी पत्नी जो महालचमी थी हेमन्त की पत्नी जिसका दोस्तों ये हुआ है मतलब ये कांड हुआ है जिस लड़की साथ में उस लड़की का महालचमी का असरफ नाम के एक मुश्रिम लिवाक से अफियर हो जाता है और उन दोनों का अफियर बहुत जादा हो जाता है वो दोनों मतलब एक दूसरे से मिलने लगते हैं तो जब इस बात की खबर उसके पती हेमंत को पता चलती है तो उसके पती को ले करके जब इसका पती पता चल जाता कि आकिर का मेरी पत्नी का दूसरे मर्द के साथ में अफियर चल रहा है तो तो वो लड़की बतलब उसका आदमी जो है वो अपने पत्नी को मारता है और अपने पत्नी से जगड़ा करता है कि आखिर कार तुमको ऐसी का ज़रूत पढ़ गई कि जो तुम मुझे छोल करके दूसरे के पास जा रही हो और मुझे धोखा दे रही हो तो ये लड़ाई जब होती थी तो दोनों के बीच में काफी ज़्यादा इसको ले करके जगड़ा हुआ करता था और बाद में उन्होंने क्या किया कि महा लच्मी ने अपने पती को छोड़ने का डिशीजन लिए क्योंकि कलेश होता है जब लड़ाई होने लगती है तो दोस्तों पत्नी बहुत बना लेता है और उसको क्या करता है कि वो अब अपने पत्नी को तलाक देने के लिए भी तयार हो जाता है उदर दूसी तब लच्मी भी तलाक लेने के लिए तयार हो जाती क्योंकि वो अफसरफ नाम के एक लड़के से जो की नाई के दुकान में काम करता था उसके साथ में वो relationship में आ जाती है तो वो दोनों को जब तलाक होता है तो दोस्तो जो उसका लच्मी और हेमंओं का जो एक बेटा था वो अपने पिता के साथ ही रह जाता है वो दोस्तो लच्मी के साथ नहीं जाता और लच्मी क्या करती है अपने मा के कहने पर वो चली आती है, मा के पास चली जाती है और वहीं बगल में तीन मंदिले मकान में room ले करके रहने लगती है और उस मकान में दोस्तों कभी-कभी वो असरप नाम का जो लड़का था वो लचमी को छोड़ने आया करता था और रात में भी उसके पास आया करता था उन दोनों की ये लंबी लब स्टोरी काफी दिनों तक चली है फिर बाद में ऐसा कौन सी घटना हुई आए कि अचानक से दोस्तों दोनों आते जाते रहते थे मिलते रहते थे इस बात पती तो दूसरे जगा रहता था जहां पे दोस्तों उसका घर था मगर पत्नी किराय के कमरे में रहने लगी थी उसके पती को छोड़ करके तो दोस्तों ये 2 सितंबर की घटना थी जब 2 सितंबर को दोस्तों लचमी लापता हो जाती और 21 सितंबर को उसकी लास मिल जाती है पुलिस वालों को अब पुलिस का काम था पुलिस दोनों लब उसके पती हेमंद को बिलाती है और उससे कड़ी से कड़ी कारवाई करी जाती है और उससे जोर जब जरज़स्ति करके उससे पूंचा जाता है कि साइद इसका पती पती को अपने तलाग दी दी हो उसका पती ने इस घतना को अंज काम दिया होगा मगर दोस्तों जब पुलिस उसके पती हेमंद से पूछताज करती है तो पुलिस भी उसका कोई भी दोस्तों वहाँ पे शबूत नहीं करता कर पाती है और उसका पती को दोस्तों वहाँ पे ऐसा लगता है कि वो उसके पती से पूछा जाता है तो वो बोलता है पुलिस दोनों का हाथ नहीं दिखाई देता है जब पुलिस को कोई ठोज शबूत नहीं लगता है हाथ में तो पुलिस दोस्तों क्या होता है? कि उसकी छानबिन और तेजी से बढ़ा देती है और पुलिस ने दोस्तों क्या किया है? कि जो उस महाल अचमी को जो इस प्रकाश से उनसर तुकड़े किये गये है वो दोख्तों कहीने के पुलिस को दावक हो रहा है कि भुनेशवर का एक व्यक्ति है इस घटना को जो अंजाम दिया है और उसका जो पती है या फिर उसका जो नया वाला वोई फ्रेंड है उन दोनों ने इस घटना को अंजाम नहीं दिया पुलिस अभी भी इस केस को ले करक और उसको महल अच्मी को निया भी मिलेगा और उनकी मा बेटी अभी भी रो रोकर परिशान है बंगलोर की ये सच्ची गटना दोफ्तों आप लोग इसमें क्या सीखे आखिरकार दोफ्तों समाज में बहुत सारे ऐसे लोग आ चुके हैं ऐसे राच्छास आ चुके हैं जो रहानी सुनाने का ये मकसद है कि आप लोग दोस्तों सतार को जाएं कि किसी भी ऐसे अंजान आदमी के चंगुल में नहीं पसना वो आपके जीवन से भी दोस्तों खेल सकता है तो दोस्तों आपको इस वीडियो में क्या अच्छा लगा और आप लोग कहां से वीडियो दीजेगा और शेयर कर दीजेगा मिलते फिर आपको अगले वीडियो में तब तक लिए आप सभी का बहुत बहुत सुक्रिया धन्यवाद नमस्ट